दिल्ली के मास्टर प्लान 2021 को लेकर मन्थन तेच हो गया है वैपारियों के शीट संगठन फेडरेशन आफ ओल इंडिया वैपार मंडल फैम ने इसके लिए पहल की है फैम का कहना है कि मास्टर प्लान 2021 को सही तरीके से बनाने और लागू करने से पहले पिछले मास्टर प्लान के लिए डीडिये क्यों विफल रहा है मास्टर प्लान का तो कोई उचित्ते ही नहीं है तो इसलिए 2041 के मास्टर प्लान का कोई वैल्यू नहीं है जब तक कि 2021 या 2001 का जो मास्टर प्लान है उसमें क्या पैंडिंग रह गिया वो सरकार में बताए तो यह सबसे बड़ा आसपक्ट है दूसरे दिल्ली तीन चाह सरक कोईदेकारों हमें मानने पढ़ते हैं दिल्ली पुलिस का लग मानने पढ़ते हैं फायर डिबारट्मंट का लग है एमसीटीए लग है दिल्ली तेलग है लग ऊए के सब्सक्राइब करता है तो इतनी एजैंशे के सिर पर हमेशा से लड़की reacts ओक तो ऑदम लोग Cheers सरकारी एजन्सियों की जवाब दे ही तै होनी चाहिए उसके आसपास के चम्चे नहीं होने चाहिए बलकि वैपारी वरग जो असल में मेनत कर रहा है उसको अपनी कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए तो मैं तो यह चाहूँगा कि सरकार को यह सोचना चाहिए कि जो टाइम बॉंडिंग काम है जिस चीज को आप मास्टर प्लान में लाना चाहते है अगर आप उसको यह एक साल में करना तो एक साल में होना चाहिए अगर नहीं होता तो उस अधिकारियों की उस नेताओं की यह जवाब देई हमारे परती हम लोग भी उनसे पूछ सकें कि वह यह यह काम क्यों नहीं हुआ आप इसका कैसे रर जानना बरोगे आप इस देश को कैसे आगे लेके जाओगे यह हमारा पूछने का हक भी होना चाहिए आज यह हक हमारे पास नहीं है जिस दुन यह हक में मिल जाएगा कि हम गलत आदमी के उपर उंगली उठाके उसको रोक सकें और उससे जवाब देई कर सकें सबसे बड़ी चीज है जवाब देई टाइम बॉंडिंग जे तीज़ें अगर हो जाएंगी तो सरकार में ब्रश्टा चार अपने आप खतम हो जाएगा यह ब्रश्टा चार भी इसी लिए कि जवाब देई नहीं है विश्ट की रीड की हड़ी कहलाना है और वेपारी आज तक सरकार ने किसी वेपारी को बुला के पूछा दिल्ली वेपार का एक बड़ा केंद्र है पुरानी दिल्ली में देश भर के कारोबारी अपना वेपार करते हैं लेकिन कभी ट्रैफिक की समस्या के नाम पर कभी दिल्ली को सुंदर बनाने के नाम पर वेपारीयों को ही निशाना बनाया जाता है अगर ईंक्रोस्मेंट है रोड़ के उपर में है कहीं और कहीं है उसको वाटायें बेशक उसमें हमें को है यत्राज नहीं है लेकिन जो व्यापार है जहां के इन्होंने विकास करना है उस ग्रामिन सेथरी की जहां भूमी ले गहे तो पहले उन्स ग्रामिनों का ध्यान रक्षा जाए उन्स ग्रामिनों के लिए पहले सारी वही जी जाएं जो के एक अच्छे टाउन के अंदर में होस्पिटिल्स हैं, स्कूल्स हैं, कॉलिज हैं, टेक्निकल एजूकेशन हैं, ताकि उनके बच्चों को वहां रोजगार मिलते हैं श्मॉल स्केल इंडस्ट्री हैं, उनके लिए सी योजना बनाई जाए, उनको भी वहां लिया जाए और जो अब एट प्रेजेंट जो जहां गोडाउंज हैं, वेर हाउसिज हैं, या इंडस्ट्री के जो इसी दो चलने लग रहें, उनको वहीं एजिटीज ही उनको वह अपने, चाहे उसमें संसोधन करना पड़े, उसको एजिटीज अपना रखा जाए दिल्ली सुंदर बने, किसं किसं के वेपार के लिए एक कलश्टर बने, लेकिन विकास के नाम पर उजारा ना जाए, बलकि बसाया जाए इसी मकसद के तहट फैम ने वेपारियों को एक जुट करना शुरू कर दिया है ब्रोरकाष्ट मंत्रा दिल्ली ब्यूरो ब्रोरकाष्ट